हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं bakery algorithm in operating system. Bakery algorithm नाम ही में आ रहा है कि बेकरी। आप किसी बेकरी में कुछ सामान लेने जाते हैं, जैसे कि आपको केक एक लेना है, तो आप क्या पहले क्या करते हैं, पहले चॉइस करते हैं कि हमको क्या चॉइस, एक आपको चॉइस दी जाती है कि कौन सा केक आपको लेना है। आप जब केक ले लेते हैं, आपने केक चॉइस कर लिया, ये केक लेना है, उसके बाद क्या करते हैं, आप काउंटर पे जाते हैं, वहाँ बिलिंग करते हैं आप, ठीक, आप बिल पे करते हैं। उसके बाद आपको टोकन दिया जाता है कि आपका ये नंबर है, इस नंबर पे आपको क्या मिलेगा, आपका केक मिल जाएगा, ठीक। तो इसी bakery algorithm में दो चीज़ें आएंगी। पहला क्या होगा, आपको चॉइस मिलेगा, ठीक, उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, आपको टोकन नंबर मिलेगा, ठीक। वही काम यहाँ पे हम लोग एल्गोरिथम के थ्रू करेंगे। तो bakery algorithm क्या होता है, पढ़ ली। Point one, bakery algorithm is used in multi multiple process solution को, ठीक। ये एन प्रोसेस पे काम करता है, एन प्रोसेस, ठीक। पहले क्या करेंगे हम लोग, जब हम लोग चॉइस करते हैं, चॉइस हमको चॉइस लेनी होती है, चॉइसिंग करते हैं, तो, तो हम लोग बाय डिफ़ॉल्ट जो वैल्यू होती है क्या होती है हमारी, बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू क्या होती है हमारी, फॉल्स होती है, ठीक। इनका जो मान लीजिए अगर सी प्रोग्राम बात कर लीजिए, जो हम वैल्यू पुट करेंगे पहले, उसकी बाय डिफ़ॉल्ट क्या होती है, फॉल्स होती है। और इंडेक्सिंग नंबर जीरो वन टू थ्री, आप कोई भी इंडेक्सिंग नंबर दे दीजिए, इसमें कोई मतलब नहीं, बस चॉइसिंग क्या होनी चाहिए, बाय डिफ़ॉल्ट फॉल्स होती है, ठीक। जब हम लोग कोई चीज़ चॉइस करते हैं, अगर हमने मान लीजिए हमको केक लेना है, हमको ये केक पसंद आ गया है, तो क्या करेंगे हम लोग, चॉइस को क्या कर देंगे, चॉइस को हम लोग ट्रू कर देंगे, ठीक, चॉइस को हम लोग ट्रू कर देंगे। उसके बाद हम चॉइस हम लोग को जब जैसे ट्रू हो गई, तो उसके बाद हम लोग को क्या टोकन नंबर के लिए हम लोग क्रिटिकल कंडीशन में जाने के लिए हम लोग क्या टोकन नंबर की जरूरत पड़ेगी, ठीक। तो token number by default value क्या होती है, टोकन वैल्यू की डिफ़ॉल्ट में वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है, वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है, ठीक। इसकी पी वन और P zero, P one, P two, P three जो वैल्यू होती है वो होती है। अगर हम लोग को चॉइस हम लोग की फिल हो गई, मतलब चॉइस हम लोग के चॉइस हम लोग ने कर लिया, तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, फॉल्स से ट्रू हो जाएगी। फिर टोकन की वैल्यू क्या होगी, बाय डिफॉल्ट जीरो होती है, और उसके बाद क्या होगी, टोकन की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी, वन हो जाएगी टोकन की वैल्यू। अगर मान लीजिए हमको, हम क्रिटिकल सेक्शन में हमारे पास टोकन नंबर किसी दो ऑपरेशन का, दो प्रोसेस का टोकन नंबर सेम हो गया, जैसे P zero P one token number same हो गया क्रिटिकल सेक्शन में, ठीक। अब क्या करेंगे, अब उसको हम लोग पहले प्रायोरिटी मानेंगे जिसका टोकन नंबर <clears throat> ज़्यादा होगा, ठीक। चेक करेंगे इसमें ये जीरो है, ये वन है, तो इसके आईडी के थ्रू, आईडी के थ्रू हम इसको पहचानेंगे कौन सा क्रिटिकल सेक्शन में पहले जाएगा, ठीक। अगर कभी ये कंडीशन आ जाती है कि कभी कि, कि, मान लीजिए किसी दो लोग को टोकन नंबर क्या मिल गया, सेम मिल गया, मान लीजिए इसका टोकन नंबर टू मिल गया, ए पी जीरो का भी टोकन नंबर वन मिल गया, जीरो टू मिल गया, और पी वन की टोकन नंबर क्या मिल गया, टू मिल गया। अब ये अब कैसे चेक करेंगे कौन सा पहले होगा, तो क्या कह लेंगे कि सबसे ज़्यादा किसकी कम होगी, ठीक। अगर पी जीरो इसकी कैसे चेक करेंगे, पी जीरो ये चीज़ जो जीरो होती है होती है आईडी होती है, क्या होती है, आईडी होती है, और पी वन में भी ये क्या होती है, आईडी होती है। अब ये लेस है किससे, वन से, तो कौन सा पहले जाएगा, ये वाला जाएगा, ठीक। तो इसको पहले क्रिटिकल सेक्शन में इंटर करेगा, ठीक। अब bakery algorithm को समझ लेते हैं। bakery algorithm पॉइंट वन कर लीजिए, पॉइंट वन क्या होगा कि bakery algorithm एन प्रोसेस में काम करता है, किसमें काम करता है, एन प्रोसेस में काम करता है। दूसरा पॉइंट, bakery algorithm <clears throat> ये नहीं कहता है कि किसी भी दो प्रोसेस का क्रिटिकल जो टोकन नंबर होगा सेम हो होगा, ठीक। मतलब ये कहता है कि दो जो दो हो, किस नंबर होंगे उनका टोकन नंबर सेम हो सकता है, P zero P number token number same हो सकता है, ठीक। किसी भी दो प्रोसेस का टोकन नंबर सेम हो सकता है, सेम नंबर। आप टोकन नंबर कैसे देते हैं कि जितने मैक्सिमम टोकन नंबर मिल गए हैं उसमें प्लस वन, जो मैक्सिमम नंबर है, जैसे मान लीजिए मैक्सिमम नंबर, नंबर जीरो फिर प्लस नंबर वन, इनको ये मैक्सिमम नंबर प्लस वन, इन ये नंबर हम लोग इस इसके थ्रू हम लोग टोकन नंबर को डिसाइड करते हैं किसको देना है, ठीक, कितना नंबर देना है। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि इसकी एल्गोरिथम कैसे काम करती है, ठीक। अब एल्गोरिथम देख लेते हैं इसकी। एल्गोरिथम क्या, कंडीशन देख लीजिए पहले ये, इफ अगर P I and P J receive the same number and if I less than J then क्या होगा, तो पी आई पहले सर्व्ड होगा, ठीक, सर्व्ड फर्स्ट, ठीक। अब एल्गोरिथम चेक कर लेते हैं हम लोग। जो एल्गोरिथम करेंगे वो क्या होगी, इनफाइनाइट लूप में चलेगी। तो डू का do while का हम लोग लगाएंगे, क्या लगाएंगे, डू। अब क्या होगा, हम पहले क्या करते थे, जब हम बेकरी में जाएंगे तो पहले क्या कुछ सामान खरीदना हो तो हम लोग चॉइस करते हैं। तो क्या करेंगे, चॉइस, यहाँ एक चॉइसिंग होगी, चॉइसिंग में आई में हम चॉइसिंग कर देते हैं। तो पहले क्या करेंगे, आप आपको मैंने बताया है पीछे, बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू क्या होती है चॉइस की, फॉल्स होती है। तो हम लोग जब चॉइस कर लेते हैं तो क्या करते हैं, उसकी वैल्यू को चेंज कर देते हैं, क्या करते हैं, ट्रू कर लेते हैं। ठीक, आप comment में लिख लेते हैं, ये comment है P I goes to choose token. ठीक, आप देखिए हम चॉइस की वैल्यू क्या, चॉइसिंग की वैल्यू क्या हो गई, ट्रू हो गई। पहले बाय डिफॉल्ट क्या होती है, फॉल्स होती है। तो हमने क्या कर लिया, इसका comment में लिख दिया P I goes to choose token. अब टोकन इसको चॉइस कर लिया, अब क्या करेगा, टोकन को चूज करेगा। कैसे करेगा, जितने नंबर होंगे, नंबर किसको, आई को अगर हम लोग नंबर देना है तो क्या करेंगे, मैक्सिमम, मैक्सिमम किसमें, जितने नंबर मिल चुके हैं, नंबर कौन से, जीरो, नंबर वन। हम लोग ये प्रोसेस कितने किसके लिए कर रहे हैं, एन नंबर के लिए कर रहे हैं, एन प्रोसेस के लिए हम लोग ये कर रहे हैं। ठीक, तो इसको कहाँ तक जाएगा, नंबर एन माइनस वन और ये बंद हो जाएगा और प्लस वन। ठीक, इसका समझते हैं, ये कंडीशन, ये लाइन समझते हैं क्या कैसे करते काम करती है। मान लीजिए किसी, अगर प्रोसेस है, किसी को मिल गया है, किसी, अगर हम लोग स्टार्टिंग में आए हैं, ठीक, तो क्या हो गया, स्टार्टिंग में क्या हो गया, नंबर जीरो हो गया। ठीक, जीरो हो गया, मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी, अगर हम लोग पहले स्टार्टिंग में बेकरी में आए, हम लोग केक चाहिए, बेकरी ओपन ही हुई है, हम लोग इंटर कर गए, तो जो हमारा स्टार्टिंग नंबर क्या होगा, जीरो होगा। तो जीरो मैक्सिमम नंबर क्या हो गया, जीरो, और ये प्लस वन प्लस वन, मतलब मैक्सिमम नंबर क्या मिलेगा, जीरो प्लस वन। हम लोग को नंबर क्या मिल गया, वन मिल गया। जो नंबर आई का क्या मिलेगा हम लोग को, नंबर आई की वैल्यू क्या मिल गई, वन। जो सबसे पहले आदमी आया एंट्री किया उसको क्या मिल गया, token number one, token number मिल गया। ठीक, ये नंबर हो गए। उसके बाद जब हम लोग टोकन नंबर मिल गया तो क्या कर देंगे, चॉइसिंग को, चॉइस हमने की थी उसको हम लोग फॉल्स कर देंगे। क्या कर देंगे, फॉल्स कर देंगे। ठीक, हम लोग ने क्या किया, चॉइस कर, चॉइस आई को हम लोग ने ट्रू किया, हमको चॉइस क्या टोकन नंबर चाहिए तो हम लोग ने ट्रू किया। उसके बाद हम लोग टोकन नंबर मिल गया। इस कंडीशन में जब टोकन नंबर मिल गया तो इसको हम लोग क्या कर देंगे, फिर से फॉल्स कर देंगे। क्यों, जो आगे कोई और पर्सन आएगा उसको हम लोग टोकन नंबर देने के लिए यहाँ कंडीशन को फॉल्स करना पड़ेगा। ठीक, उसके बाद हम लोग ये कंडीशन हम लोग की हो गई। अब ये बात ट्रू फॉल्स कर दिया। अब हम लोग ये चेक करेंगे कि जब हम ये ना, ये हम लोग एक चॉइस कर रहे हैं, जब आई चॉइस कर रहा है तो क्या कोई दूसरा भी जो दूसरा भी पर्सन है, या मान लीजिए हमने आई और जे लूप लगाया, अगर I choose कर रहा है टोकन, क्या दूसरा जे भी क्या उसी समय टोकन ले रहा है, तो ये कंडीशन हम लोग चेक करेंगे। फॉर, फॉर लगाएंगे, फॉर लूप लगाएंगे, यहाँ पे चेक करेंगे J equal to zero and J less than N. N क्या है, जितने प्रोसेस है, कितने number, N number of process, O J plus plus, ठीक। इसके अंदर आएंगे, क्या लगेगा, वाइल चूजिंग जे। इस कंडीशन का मतलब समझिए आप लोग, इसका क्या होगा, comment लिख लेते हैं हम लोग, if choosing J is true, अगर ये ट्रू हो गई तो लूप यहीं पे लूपिंग करता रहेगा, keep looping here, keep looping here, क्या करता है, keep looping here till P J, P J has finished choosing, ठीक, कंडीशन हो गई। अगर ये चेक करेगा, ये कब तक लूपिंग करेगा, जब तक हमको पी जे की वैल्यू फिनिश नहीं हो जाती, जो चूज नहीं कर लेता हमारा टोकन्स को, ठीक, तब तक ये कंडीशन चलती रहेगी, ठीक। उसके बाद क्या आएगा, हम लोग अब एक, एक और वाइल लूप लगाएंगे, चेक करेंगे कि किसी भी दो, हमने यहाँ आपको बताया किसी भी दो, अगर मान लीजिए दो प्रोसेस आ गए हैं तो उसको कैसे चेक करेंगे कि उसको कौन सा पहले सर्व्ड होगा, तो हम वही कंडीशन अब लगाने जा रहे हैं। तो कैसे लगाएंगे, वाइल लूप लगाएंगे, वाइल लूप नंबर जे, क्या J does not equal to zero. अब ये कंडीशन चेक कर रहे हैं किसके साथ, आई के साथ, ठीक, जे हो आई के साथ कंपेयर कर रहा है, does not equal to zero है, अगर है तो उसी समय एंड जो नंबर है, number J J less than number I less than number I I, ठीक। आप ये सोच रहे होंगे आपने जो दो बार जे जे क्यों लिखा है और यहाँ पे जे आई आई क्यों लिखा है। मान ये नंबर हमारा क्या है, टोकन्स है, टोकन्स हमको मिल गया है, इस नंबर में क्या होगा, ये टोकन्स है, ठीक। और दूसरा जो जे है इसको हम लोग बोलते हैं आईडी, ठीक, आईडी। ये चेक करता है कि किसी भी दो प्रोसेस की आईडी सेम तो नहीं है। अगर ये है, अगर कंडीशन अगर ट्रू हो जाती है तब आगे मूव होगा, नहीं तो ये चलती जाएगी, ठीक। ये कंपेयर करता है किसी भी दो प्रोसेस की आईडी सेम है कि नहीं है, ठीक। उसके बाद क्या आ गया, क्रिटिकल सेक्शन, ये आ गया क्रिटिकल सेक्शन, ठीक। ये हमारा क्या था, मेन पार्ट, ये हमारा ये लूपिंग चलेगा, पहले चॉइस करेगा, फिर टोकन मिलेगा, फिर उसके बाद कंपेयर करेगा कि कोई और प्रोसेस साथ में कम जो टोकन ले तो नहीं रहा है, अगर ले रहा है तो वहाँ पे उसको मूव करता रहेगा। उसके बाद चेक करेगा क्या दो प्रोसेस जो प्रोसेस है उसका क्या सेम आईडी है, और क्या चेक करेगा सेम क्रिटिकल सेक्शन लेना चाहता है कि सेम उसके पास टोकन नंबर सेम हो गया कि नहीं। अगर सेम टोकन नंबर है तो उसको चेक कर चेक करेगा ये। यहाँ पे आ गया, उसके बाद क्रिटिकल सेक्शन कंप्लीट होगा। उसके बाद फिर क्या करेगा, नंबर जो नंबर आई है क्या होगा, वो जीरो सेट हो जाएगा, ठीक। उसके बाद रिमाइंडर सेट होगा, रिमाइंडर सेक्शन और फिर वाइल लूप, वाइल वन, ठीक। ये हमारी क्या है, bakery algorithm है, कैसे वर्क करेगा, ठीक। फिर से बात कर लेते हैं, एक बार फिर से इसको स्टार्टिंग समझ लेते हैं। पहले क्या करेगा, बेकरी सिस्टम होता है मल्टीपल प्रोसेस के लिए काम करता है, एंड प्रोसेस के लिए भी, मतलब मल्टीपल प्रोसेस मतलब एंड प्रोसेस के लिए काम करता है, ठीक। तो इसमें क्या करते हैं हम लोग, पहले क्या करेंगे, चॉइस करते हैं। बाय डिफॉल्ट जो चॉइस होता है वो क्या होता है, फॉल्स होता है। जब हम चॉइस करने जाते हैं तो उसको हम वैल्यू को फॉल्स से ट्रांसफर कर देते हैं ट्रू की ओर, मतलब हम लोग उसको ट्रू कर लेते हैं, ठीक। उसके बाद टोकन लेते हैं। पहले जब स्टार्टिंग में हम लोग जब टोकन लेते हैं उसकी बाय डिफॉल्ट वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। जब हम लोग टोकन मिल जाता है उसकी बाय डिफॉल्ट चेंज हो जाती है, क्या हो जाती है, वन हो जाती है, ठीक। उसके बाद हम लोग ये चेक करते हैं कि किसी भी दो प्रोसेस की, जो हमारे दो प्रोसेस हैं उसको सेम टोकन नंबर तो नहीं मिल गए हैं। अगर मिल गए हैं तो उसको क्या करेंगे, किसके थ्रू हम ये डिसाइड करेंगे कि कौन सा पहले सर्व्ड होगा। तो उसके लिए क्या है, आईडी है, आईडी चेक करेंगे दो टोकन की, ठीक, दो प्रोसेस की आईडी चेक करेंगे, जो आईडी कम होगी उसको हम लोग सर्व्ड पहले करेंगे, ठीक। उसके बाद हम लोग ये हम लोग ने एल्गोरिथम के थ्रू समझा है। एल्गोरिथम के थ्रू क्या है, पहले क्या करेंगे, चॉइस करेंगे, वैल्यू ट्रू कर दी, उसके बाद हम लोग ने टोकन दिया। टोकन कैसे देंगे, नम, मैक्सिमम नंबर प्लस वन, ये फॉर्मूला याद रखिएगा, नम, मैक्सिमम नंबर जितने नंबर है उसका मैक्सिमम प्लस वन, ठीक। उसके बाद चॉइस हम लोग ले लिया, टोकन नंबर मिल गया। उसके बाद क्या करेंगे, चॉइसिंग को फॉल्स कर देंगे। फॉल्स इसलिए करते हैं कि आ, जो दूसरा प्रोसेस है वो आगे, जो कुछ दूसरा आदमी है, मान लीजिए दूसरा प्रोसेस है, वो आकर एक और टोकन ले सकते हैं अपने लिए, ठीक। इसलिए हम लोग उसकी वैल्यू को फॉल्स करें। अगर ट्रू कर लेते हैं तो कोई दूसरा आकर चॉइस नहीं कर पाता, ठीक। दूसरा आदमी अगर बेकरी में आता, वो कुछ लेना चाहता तो नहीं ले पाता, इसलिए हम लोग उसकी वैल्यू को फॉल्स करेंगे। उसके बाद यहाँ चेक करेंगे कि जो हमारा ये चेक करेंगे कि जब हमारा पहला पर्सन, जो पर्सन आई है, वो जब चॉइस कर रहा है उसी समय क्या दूसरा पर्सन भी क्रिटिकल सेक्शन में जाने के लिए जो कर रहा है, चॉइस कर रहा है, चॉइस फिलिंग कर रहा है, ये चेक करेंगे। उसके बाद क्या करेंगे हम लोग, ये कंपेयर करेंगे किसी भी दो प्रोसेस की, दो प्रोसेस को सेम नंबर तो नहीं मिल गया, टोकन नंबर सेम तो नहीं मिल गया है, ये हम लोग चेक करेंगे। उसके बाद क्या क्रिटिकल सेक्शन कंप्लीट होगा, उसके बाद नंबर जो हमारा आई है उसको जीरो सेट कर देंगे और रिमाइंडर सेक्शन ये कंप्लीट। मेन पार्ट सिर्फ यहाँ से do while से यहाँ तक हमारा मेन पार्ट है, ठीक। उसके बाद सिर्फ क्रिटिकल सेक्शन होता है, फिर नंबर आई को हम लोग जीरो सेट कर देते हैं और रिमाइंडर सेट कर देते हैं, फिर वाइल इक्वल टू वाइल हमारा वन हो जाता है। ये हमारा bakery algorithm है। Thank you everyone.